आप देखरे रफ्तान्य चैनल सबसे तेस सबसे आगे लोनी में जल निकासी ना होने के कारण डूप कर हुए एक और मासुम की मौत का जबाद लोनी में आखिर कब तक मासुम बच्चे यूँँ डूप कर मरते रहेंगे जिया आज लोनी के एक कलोनी में जलनीकासी ना होने के कारण खाली पलोट में भरे पानी में डूपकर एक मासूम बच्चे की मोत हो गई हम आपको बताते की स्वस्ता में नमबर वन का दावा करने वाली नगर पालिकाने सबसे बड़ी समस्या जल निकासी है जिसका समधान आज तक नहीं हो सका यहीं मुख्या कारणने की घरों का पानी रास्तो या खाली पड़े पलोटों में भरकर सीव विमारियों को ही जनम नहीं देता बलकि उन मासुम बच्चों की मोत का कारण भी बन जाता है जिन्होंने दुनिया में आकर अभी कुछ नहीं देखा और ना कुछ समझा आज ऐसे घटना आसोक विहार कलोनी वाड 47 में देखने को मिली एक सबजी बेजने वाले रही सहमत का धाई वर्सिया पुत्र सूफियान खेलते हुए घर के बराबर में खाली पलोट में भरे पानी में डूप गया आसपडोस के लोगों ने तब उसे निकाला जब तक उसकी मोत को ग फिलोटों में पानी बढ़ता है क्योंकि उन्होंने जो है कुछ कुछ कि माँ बच्चे और आज आज हैं इस ते उते लिए बच्चों के लिए अच्छा आपके बच्चे का नाम क्या है क्या नाम है बच्छे के क्याम सोफियान कैसे डूबा यह फेल不好 है यह फेल्ट फेल्ट जुडल गया पैर रपगा और प्लोट में बिरा यज के पानी कि साल कियाया और प्लोट में पानि कैसे फरा हुआ ए Around single पनी है पहली गली के लोग है वो चलाते हैं इस पिलोट में पढ़ाए करने पर भी नहीं माननते हैं अज हैं यह साल का है पुक्छा आपका यह 2 साल क्लपा कि क्या नमत देड़ा थैजान अचाibl लगा चाहते हैं वीजह हई और क्या मांग करना कि जाते हैं कि ये इस तरह के प्लोटों को खाली ना चुड़ा जा जा ठीजिए